कि निफ्टी के बारे में जानते हैं निफ्टी वेसे रेंज बाउंड रहेगी इसका रीजन है यह ओवरबॉर्ट में है विकली चट में में विक्नेस है और डेली का आरे साइस सिग्नल लाइन के नीचे है तो उपर में रिजिस्टन्स दिरूर्द हैगा लेकिन शॉट सेल नहीं कर सकते हमें स्क्रिप्ट वाइज स्टॉप करना पड़ेगा बायर साइड में अच्छा रहेगा क्योंकि कि विकली में निफ्टी बुलिष साइन में है कंपलिकली तो बायर साइड में अच्छा रहेगा हम स्टॉप से करके देखते हैं उसमें अच्छे स्टॉप सकॉन से है और देखते हैं जो हमें आइंग के लिए जुस्फुल है मार्केट पोजिशनल शॉट से नहीं बता रहा है टाटा मोटर डी वी आर यह अच्छा है टाटा मोटर भी अच्छा है आपको यह देखना है कि यहाँ पर बुदिशनेस है और एक लोज दे रहा है ऐसे कोई भी स्टॉक्स आपको बाई में जाना है तो सिंपल फंडा रखना है टाटा मोटर डी वी आर पोजिशनल शॉट सेल नहीं हो सकता मार्केट में तो टाटा मोटर डी वी आर टाटा मोटर दो स्टॉक्स मिल गए है अभी देखो यह स्टॉक्स यहां पर देखते हैं तो वह श्वाट एवरेस से काफी दूर है और इसलिए इसको यह करेक्शन होना एक्स्पेक्टेड है यह correction देखके जाएगा उपर तो अच्छा रहेगा तो हमें उल्टाज भी मेरे खंसीक अच्छा स्टॉक रहेगा उल्टाज उल्टाज आप बाइक कर सकते हो बाइक के निक अच्छा स्टॉक रहेगा दिलेरी भी होल्ड कर सकते हो क्योंकि इसका रीजन है विक्ली में बुलिश फप्रा है लोज पी उपर है और यह डेली चार्ट में चॉर्ट अऔरज मिड अवरेज में डिफरण्स कम है इसके वजह से उपर चाने के चांसे ज्यादा है मन्तनी का भी MSD और RSI दोनों favor है बाइक के लिए ये delivery बाइक के लिए अच्छा रहेगा full touch मरकेट short sell में profit नहीं देगा position short sell लेके नहीं जाना intra ने जो बताया था वो इस अब से fast हो जाएगा short average के पास आ गया short average से cover हो गया है ये हो सकता है ये भी short average के पास है अभी short sell करने में मतलब नहीं बनता है या बाइक के लिए रह देखना पड़ेगा बाटा इंडिया भी अच्छा है भारत फोर्च को भी च्पास भी जान जारकना है लेकिन होल्टा सबसे बेस्ट है और टार्टा मोर्टर टार्टा मोर्टर डीवी आर बाश हो जो काफे उपर आएं थे नरा बैंग भी है क्योंकि इसमें विखली में शॉट एवरेज के पास हैं बुलीश है और मंजली में भी बुलीश है और कौटर ली में भी लोज देखे हैं यह कल बाई में आए जाएगा क्योंकि बुलीश है इसेल टेक शॉट सेल मत करना बाई की लिए चांसिस देखो इसेल टेक इंडिया बुलीश्टिट कल देखा था शॉट सेल हो जाएगा और यह बाई मत करना इसको बाई करेंगे तो तकलिप और काम रहें इसेल बैंक भी अच्छा है बाई के लिए चार्ट के सबसे जो नीचे जा रहा है अब यह इंडिया सिमेंट नीचे जा रहा है मंतली के सबसे कॉटरली के सबसे तो एक पर्टिकुलर लेवल पे हमें बाई करना है एक सो चेक पे बाई करना है इसको 106 में बाई करना है डिलियरी होल्ड करना है उसको इंफ्रा ट्रेल अपना टार्गेट कंप्लीट करके आया है नीचे लेकिन शॉट सेल पोजीशन नहीं बना रहा है इंफ्री को भी अभी शॉट सेल मत करना है ना कि ठोड़ा नीचे जाके वापस उपर आएगा माइन ट्री यह देख लाना अभी काफी निच्छा आया है मेरे खाल से थोड़ा जिनको डिलियरी होल्ड करना है वो एक्मिलेट कर सकते हैं लेकिन 500 अच्छा रहेगा रेक ट्री बात वाफस से लाका रापसाद़ मेरे यह दोड़ा जोड़ा दो रिलाइंस भी बाई के लिए अच्छा है रिलाइंस इन्परा तो है रिलाइंस भी बाई के लिए अच्छा है सिमेंस भी एक अच्छा है बाया है वो जो डेली का जो लेवल था उसने टच करके डेली का स्वरी बेली का मीड अवरेज का जो और विकली में शॉर्ट अवरेज का जो पॉइंट था वो टच करके उपर जा रहा है यह भी अच्छा है तो हमारे पास स्टॉक्स मिल रहे हैं इसमेंसे सबसे पहला रहेगा वोल्टाज XCN-TEC Tata Motor DVR Tata Motor Tata Motor DVR Tata Motor Cements Reliance Industries Weekly List Bajaj Auto Vata India Vata India Vata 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 हाँ सेंचुरिय अच्छा है ना विकली को इसी को टाच हो के अवरली में बाया है देखो नो आरे साइए अवरली में बाया है है ओके कर सकते हैं होल्डिंग के लिए ओके और बीपी एल वन में ओके किसल्द भी हो सकता है लेकिन इसमें थोड़ा रहले हुआ है इसलिए स्टॉप लगा है ओके सर कोलपाल कोलपाल भी बाया है कर देखो एक बार हो है कि सरे में गाप बहुत कम है तो जा सकते हो तो मैं से नीचे है तो नीचे में बाय करो इसका करेक्शन होने तो ओके एंसर लास्ट एक लूपिन है लूपिन तो बैचते है लूपिन बैस्ट ए लूपिन बेस्ट है है यहा लेशकते तो इसमें लेक्ते कॉल उक्शन मेरेकल से रिलांस्मन ने आते हैं कोगे अल्ट्राटेक अल्ट्राटेक बुदिश है बुदिश है बुदिश है बुदिश है 136 के उपस सस्टेंड होगा तो यहीं उपर जाएगा नहीं तो नहीं जाएगा प्लीज चेक उसको 136 के उपस सस्टेंड है पोजिशन रहेगा तो मेरे खाल से ऐसे कभी भी बाय करना है तो यह लो से नीचे आना चाहिए यह थोड़ा नीचे जाके आना चाहिए वह अच्छा रहता है यह उपर के भाव में बाय करके तोड़ा रिक्स रेता ही है यह यह यहां से यहां तक आ जाए यह रिक्स रहेगा लेकिन है बुलिश इंट्रिक हली दिखना चाहिए टार्गेट्स हुल्टास का टार्गेट मन्तली के साथ में निकालो वह हुल्टास अच्छा बाइक में है मन्तली के साथ में ले लो तर्गेट्स यह हाय माइनस लो मेरे कल से 350 क्रॉस करेगा ओल्डिंग पर पजय है अनु क्वेस्ट्चन एलो साँ आ बोलो मिडम सर यह NHPC में weekly MACD और मन्तली RSI negative divergence है तो एक बार निकाल के entry लेना अच्छा है उसमें दो में देखता हूं हाँ हाँ weekly MACD divergence है और मन्तली RSI divergence है फास्ट लेना पड़ेगा very fast 25 में निकाल के 24 में लेन अपनेगा मन्तली 6 तक नहीं आएगा 23 अच्छा होगा 24 में भाय करना पड़ेगा अब एक पड़ेगा सकते हैं तो फिल निकालने का कोई मतला अच्छा है इसलिए नहीं कुछ फाइदा नहीं हो जाना ओके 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 असर और एक स्टॉक है IDBI bank IDBI bank इतना अच्छा नहीं है नहीं है तो उसमें monthly monthly MACD और quarterly RSI divergence है that is not clear cut buy नहीं है short average below mid average MSD के value निकेट हुआ है okay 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 thank you sir yes sir any question sir NCC by pay one में यह था हाँ NCC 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 by कर सकते है try कर सकते है okay okay thank you sir okay good night good night good night sir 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 झाल